मेरा जन्म सोमवार 11 नवंबर 1918 को राजिस्थान के पिलानल में हुआ था। प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ती के बाद सैन संधी भी इसी दिन हुई थी। इस कारण से यहां एतिहासिक दिन था। जैसे जैसे मैं बड़ा हुने लगा, मैंने व्यवसाय के साथ साथ रा मापू के काफी करीबी थे। घर का वातावरण आजादी के संघर्ष से प्रभावित था। मैं ऐसे वातावरण में बड़ा होने लगा। 22 वर्ष की उम्र तक आते आते मैं देश के कई बड़े नेताओं के साथ बंगाल की बड़ी राजनितिक हस्तियों से परिचित हो ऐसे लोग इस दुनिया में नहीं हैं जिन्हें महात्मा जी की डांडी यात्रा के बारे में याद हो। कांधी जी ने सन 1930 में सत्य ग्रह का नारा दिया। फिर सन 1942 में अंग्रेजूं भारत छोडों का नारा बुलंद किया। इसके बाद सन 1942 में देश के सभी बड़े नेता बंबई अब मुंबई में हमारे घर बिरला हौस से गिरिफतार किये गए। ऐसे में हमारे परिवार को आजादी का आशीश ऐसे मिला जैसे स्वर्ग से शीतल ओस आकर गिरी हो। पिता जी मालविय जी के संपर्ग में 1920 में आये। वह मालविय जी की संजीदगी, साधारन त और तरीके। हिंदी और संस्क्रिट जैसे विश्यों और प्राचीन ग्रंथों के ज्ञान वो उनके उच्छ नैतिक चरित्र से काफी प्रभावित हुए। मालविय जी ने हिंदुस्तान टाइम्स की शुरुवात की। जितने भी धन की जरूरत थी उसे पिता जी ने उपल मैन रहे। नई दिल्ली के बिर्ला हाउज में 30 जनवरी 1948 को गांधी जी का निधन हुआ था। इससे एक दिन पूर्व मेरे पिता और मैं पंडित गोविद वल्लब पंथ और उनके सुपुत्र के सी पंथ राजा को बिर्ला इंस्टिटूट अफ टेकनोलोजी और साइंस द दिल्ली रवाना हो गए थे। क्योंकि विमान छोटा था इसलिए उसमें सभी लोग नहीं बैठ सके। अतह मैं कुछ अन्य लोगों के साथ कार से दिल्ली के लिए रवाना हुआ। मैं तब 30 वर्ष का था। मैंने सोचा कि यदि मैं अंतिम यात्रा में शामिल होने का अपन पिता जी को बताता तो वह अवश्य मुझे वहां जाने के लिए मना करते। क्योंकि पुलिस और प्रशासन द्वारा विशाल जन समुदाय को रोक पाने के बहुत पुखता इंतजाम नहीं थे। इसलिए मैं चुप चाप वहां पहुँचकर अंतिम यात्रा में शामिल हो उनके पिता जी के पास भी वापस जाने के लिए कोई वाहन नहीं था। हम दोनों और उनके तीन चार अन्य साथ ही पैदल लौट पड़े। रास्ते में हमने एक तांगा किया और घर से रवाना होने के बाद 5-6 घंटे में हम बिरला भवन पहुच सके थे।